हाय एवरीवन, मैं हूँ ईशा। isha ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, फिर से हाजिर हूँ मैं एक new recipe के साथ जो कि होने वाला है बहुत ही मज़ेदार। फ्रेंड्स, आज मैं भिंडी की सूखी सब्जी की recipe लेकर आई हूँ। वीडियो को स्किप करे बिना एंड तक जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। शुरू करते हैं बनाना। फ्रेंड्स, ये मैंने भिंडी ले रखी है, ताज़ी भिंडी है। इसे मैंने पहले धो के इसे सुखा लिया था। इसमें जो पानी है ना उसको अच्छे से साफ़ कर लिया था एक कपड़े से। ये देखिए, अब हम इसे काट लेते हैं। इसके दोनों साइड हम कट कर लेंगे फ्रेंड्स, इस तरह से। ये हल्का हल्का ऊपर नीचे दोनों साइड से काट लेना है। फिर इसके बड़े बड़े पीस बनाने हैं। बड़े भिंडी हैं तो मैं एक के तीन पीस बना रही हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से। आप बड़े छोटे पीस अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, बट जब थोड़े बड़े होते हैं ना बहुत अच्छे लगते हैं खाने में भी। इस तरह से ये देखिए, इतना ही साइज़ बनाना है। इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही सब्ज़ी अच्छी भी लगती है और खाने में भी अच्छा होता है फ्रेंड्स। ये देखिए, अब इस तरह से हम सारे भिंडी को कट कर लेंगे। अगर छोटा भिंडी है तो दो ही पार्ट में कट कर लेंगे। सारे भिंडी हम कट कर चुके हैं। अब गैस में हमने कढ़ाई चढ़ा ली। इसमें अब हम दो से तीन टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। मैंने सरसों का ऑयल ले रखा है, आप कोई भी ऑयल यूज कर सकते हैं जो आप अपने घर में यूज करते हैं। थोड़ा सा मैंने जीरा ले लिया है, थोड़ा सा राई के दाने ले रखे हैं मैंने, और चटकते ही मैंने इसमें कटा हुआ प्याज डाल लिया है। और राई के दाने जब डालेंगे ना भिंडी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ज़रूर डालिएगा। ये देखिए, और प्याज को ज़्यादा अच्छे से पकाना नहीं है, एकदम ब्राउन नहीं करना है। हल्का जब सौते हो जाएगा तो हम भिंडी को भी साथ ही फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। आप सोच रहे होंगे कि प्याज को ढंग से फ्राई नहीं किया, वैसे ही भिंडी डाल दिया फ्रेंड्स। ये अगर भिंडी पकते लास्ट तक ना प्याज भी अच्छे से पक जाएगा। दो तीन मैंने हरा मिर्च डाल रखा कटा हुआ, चुटकी भर मैंने इसमें हल्दी डाल लिया है और थोड़ा सा गरम मसाला डाल लिया है मैंने, आधा चम्मच के करीब। एक चम्मच के करीब मैंने इसमें कुटा हुआ धनिया डाल लिया है। अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, अच्छे से मिला लेंगे इसे और फ्राई करते रहेंगे। मसाले भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा भिंडी में और साथ ही प्याज भी फ्राई हो जाएगा भिंडी के साथ साथ। इस तरह से अच्छे से पका लेना है भिंडी को फ्राई करते हुए। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मिला लेना है। अगर इस तरह से bhindi ki sabji बनाओगे ना फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनती है। आप बिलीव नहीं करेंगे, ज़रूर ट्राई करिएगा आप भी। देखिए ये अच्छे से इसमें मसाले लग चुका है। अब हम इसे ढक के पका लेंगे। छः से सात मिनट तक इसे अच्छे से पका लेंगे। ढक लिया है मैंने। अब इसको पकने के लिए धीमा आंच में छोड़ देंगे। छः से सात मिनट हो चुका है फ्रेंड्स। अब हम देख लेंगे। बीच में मैंने चला के भी देखा था, आप भी देख लेना, बिल्कुल ही छोड़ मत देना।
ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी भिंडी पक चुकी है। अब प्याज भी देख रहे हैं, प्याज का कलर भी ब्राउन आ गया है। मैंने बोला था अगर पहले ही ब्राउन कर लेते अभी तक प्याज बिल्कुल काला हो चुका होता, इसलिए ज़्यादा फ्राई नहीं करना है पहले प्याज को। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट बना है। आपने ध्यान दिया होगा फ्रेंड्स, मैंने नमक पहले ऐड नहीं करा है, लास्ट में ऐड कर रही हूँ पकने के बाद। अगर मैं पहले ही नमक ऐड कर लेती ना, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर छोड़ लेता है, इसलिए भिंडी में मॉइस्चर रहता है और भिंडी गीला गीला बन के तैयार होता है, बिल्कुल एकदम सूखा नहीं बनता है और खाने में भी ज़्यादा टेस्टी नहीं बनता है। लीजिए हमने अच्छे से मिला लिया है नमक को, गैस को ऑफ़ कर लिया है। अब गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल परफेक्ट भिंडी बनके तैयार हो रखा है, एकदम सूखी भिंडी, मसालेदार। आप खाएँगे तो आप खाते रह जाएँगे। फ्रेंड्स, आजकल भिंडी का सीज़न भी चल रहा है, वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिए और ऐसे ही भिंडी बनाइए और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ एंजॉय करिए। अगर बच्चे भिंडी नहीं खाते ना, वो भी चाट चाट कर भिंडी खाएँगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट बनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लीजिए भिंडी गर्मा गर्म। आप इससे चावल के साथ भी खा सकते हैं और रोटी के साथ भी खा सकते हैं। अगर दाल चावल के साथ भी खाओगे ना, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए कैसी लगी मेरी bhindi ki sabji, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही अगर आपको अच्छी अच्छी recipe चाहिए तो कमेंट करना और हम बहुत अच्छे अच्छे recipe लेकर फिर हाजिर होंगे। फिर मिलते हैं हम ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, bye.